एपिसोड वन में कहानी की शुरुआत 1989 से होती है और हम इस कहानी की मेन कैरेक्टर किम मोमी के एक फ्लैशबैक को देखते हैं, जहां वो अपने स्कूल फ़ंक्शन में डांस कर रही थी। वो अपने बारे में बताती है कि वो हमेशा से एक सेलिब्रिटी बनना चाहती थी। उसे डांस करना, गाना गाना बहुत अच्छा लगता था, लेकिन उसकी मम्मी उसे सपोर्ट नहीं करती थी, क्योंकि उसकी मम्मी के हिसाब से मोमी ज़्यादा सुंदर नहीं दिखती थी। उसकी मम्मी उसे ये भी कहती थी, भूल भी जाओ कि इस चेहरे से तुम कभी सेलिब्रिटी बन सकती हो। मोमी मिडिल स्कूल में पहुँच जाती है और उसके दोस्त उसके बदसूरत होने का बहुत मज़ाक उड़ाते हैं। अब कहानी आती है 2009 में और मोमी अब 27 साल की हो गई है। वो एक खास ज़िंदगी जीना चाहती थी, लेकिन वो एक ऑर्डिनरी लाइफ जी रही है। अब वो एक कॉर्पोरेट जॉब करती है, लेकिन अभी भी उसके अंदर लोगों से तारीफ़ सुनने की ख्वाहिश ज़िंदा है। इसके बाद हम उसे देखते हैं जो रात में लाइव स्ट्रीमिंग करती है और अपने चेहरे पर मास्क लगाकर अपने लिए खूब तारीफें बटोरती है, जब भी वो लाइव स्ट्रीम पे डांस करती है। अगले दिन फिर वो ऑफ़िस जाती है और उसकी कलीग सांग उसे कहती है कि तुम्हारा चेहरा मुरझाया हुआ क्यों लग रहा है? क्या तुम कोई और पार्ट टाइम जॉब करती हो? जिस पर मोमी कहती है नहीं। एरियम नाम की एक एम्प्लॉय अपने सीनियर को कॉफ़ी देकर उन्हें इम्प्रेस करने की कोशिश करती है और वो सारे लोग उस लड़की की खूबसूरती की तारीफ़ करने लगते हैं और कहते हैं, कॉफ़ी कौन बना रहा है? इससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। मोमी और सांग एक दूसरे से चैटिंग में बात कर रहे हैं और कहते हैं कि सीनियर्स को नहीं पता कि वो उस लड़की को सेक्सुअली हरास कर रहे हैं और आखिर एरियम को ज़रूरत क्या है उन सभी को जाकर कॉफ़ी पिलाने की। तभी वहाँ पर उनके बॉस मिस्टर पार्क आ जाते हैं, जिसे मोमी बहुत ज़्यादा पसंद करती है। एरियम भी पार्क को जाकर कॉफ़ी देती है, वो कॉफ़ी ले लेता है, लेकिन वो उस लड़की को डांट लगाता है कि तुम यहाँ काम करने के लिए आई हो, कॉफ़ी बनाने के लिए नहीं। अगली बार से मुझे कॉफ़ी मत देना। ये सुनकर मोमी काफ़ी इंप्रेस होती है, क्योंकि उसे हमेशा लगता था कि मिस्टर पार्क बाकी मर्दों से अलग हैं। वो अपने बॉस को बहुत ज़्यादा पसंद करती है और कहती रहती है कि उसके बॉस बहुत ज़्यादा हैंडसम है, बहुत काबिल है, इसलिए उन्हें हमेशा प्रमोशन मिलती रहती है। बस उनमें एक ही कमी है कि वो शादीशुदा हैं। मिस्टर पार्क सोशल मीडिया में अपनी फ़ोटो अपलोड करते हैं और वो अपने एब्स को एडिट कर रहे होते हैं। घर जाकर मोमी प्लास्टिक सर्जरी करवाने का सोच रही होती है। उसके बाद वो लाइव स्ट्रीमिंग करती है, जैसा कि वो हर रात करती है। फिर अगले दिन उसके बॉस उसे डांटते हैं क्योंकि उसे काम में गलती हो गई थी। ये देखकर वो बहुत दुखी हो जाती है और अपने दोस्त के साथ छत पर बैठी होती है। सांग मोमी से पूछती है, तुमने पार्क का सोशल मीडिया देखा? वो कहती है, नहीं। सांग कहती है, पार्क को एक बीमारी है, वो खुद को हीरो समझता है। उसने अपने एब्स की फ़ोटो डाली है। एक रात ऑफ़िस के सभी लोग बाहर डिनर एंजॉय कर रहे थे और एरियम पार्क को ड्रिंक देती है, जिस पर बाकी लोग उसे कहते हैं ड्रिंक देने के लिए। लेकिन सॉन्ग उन आदमियों से कहने लगती है कि तुम लोग जो कर रहे हो ना, वो सेक्सुअल हैरेसमेंट है और वो लोग सांग से झगड़ने लगते हैं और एक एम्प्लॉय अपने बॉस को दिखाता है कि एक एडल्ट वेबसाइट है और कहता है कि आजकल लोग इस वेबसाइट पर ज़्यादा वक्त बिताते हैं, इसमें खूबसूरत खूबसूरत लड़कियाँ होती हैं। सांग सोचती है कि ये लोग कितने गंदे हैं, लाइव स्ट्रीम देखकर अपना मन बहलाते हैं, जिस पर मोमी कहती है कि ये वीडियोस इतने गंदे भी नहीं होते।
डिनर करने के बाद फिर सभी वापस ड्रिंक करने के लिए जा रहे थे, लेकिन मिस्टर पार्क कहते हैं कि मुझे मेरे परिवार के पास वापस जाना होगा। मोमी भी कहती है मुझे भी घर जाना होगा क्योंकि मेरी माँ आने वाली है। और मोमी पार्क से कहती है कि आप मुझे घर छोड़ सकते हैं, मैं भी उसी रास्ते में रहती हूँ जहाँ से आप जा रहे हैं। फिर दोनों एक ही टैक्सी लेते हैं और तभी पार्क को उसकी वाइफ का कॉल आता है और वो उसे कह देता है कि वो आ रहा है और वो अकेले है। ये सुनकर मोमी को काफ़ी हर्ट फील होता है। घर जाने के लिए मोमी मेट्रो लेती है और वो सोच रही होती है कि आखिर मिस्टर पार्क ने ऐसा क्यों कहा कि वो अकेले थे, क्या वो मोमी को पसंद करते हैं और वो हंसने लगती है। फिर वो लाइव स्ट्रीमिंग करती है और अपने ऑडियंस को ये बात बताती है कि वो जिसे पसंद करती है वो उसके साथ ही थी, लेकिन फिर भी उसने अपनी वाइफ से कहा कि वो अकेले हैं। इसका मतलब क्या हो सकता है? अगले दिन ऑफिस में मोमी और सांग सोशल मीडिया पर अपने बॉस की तस्वीर देख रहे होते हैं। तभी उसके बॉस एरियम को डांट लगाते हैं क्योंकि उसने काम में गलती कर दी थी। अब शाम के समय जब सभी घर जाने वाले थे तो मोमी एरियम से जाकर कहती है कि तुम अपसेट मत होना, बस हमारे बॉस बहुत स्ट्रिक्ट हैं, इसलिए बुरा मत मानना। लेकिन बाहर आते वक्त मोमी देखती है कि उसने अपना आई कार्ड ऊपर ही छोड़ दिया है, इसलिए वो वापस अपने ऑफिस आती है और अपने बॉस को देखती है जिसका एरियम के साथ अफेयर चल रहा है और उसने तो बस एरियम को इसलिए डांटा था ताकि दूसरों को शक ना हो कि दोनों के बीच कुछ तो है। ये देखकर मोमी का दिल टूट जाता है और वो रोने लगती है। घर आकर वो बहुत रोती है और बहुत ज़्यादा ड्रिंक करती है, जिसके बाद वो लाइव स्ट्रीम करने लगती है, लेकिन वो होश में ही नहीं थी और वो लाइव स्ट्रीम के दौरान बिना कपड़ों के थी। जब उसे सुबह होश आता है तो वो देखती है कि उसका अकाउंट सस्पेंडेड कर दिया गया है और वो सोचने लगती है कि ये सब एरियम के वजह से हुआ। वो अपने दोस्तों से जाकर मिलती है जो सभी ऑफिस के दूसरे डिपार्टमेंट में काम करते हैं और मोमी उन्हें कहने लगती है कि मैं तुम सभी से कुछ कहना चाहती हूँ, लेकिन फिर वो नहीं कहती, जिस पर वो बाकी लोग जिद करने लगते हैं कि अब बता भी दो। इसलिए मोमी अपने बॉस के अफेयर के बारे में उन सभी को बता देती है और ये बात आग की तरह पूरे ऑफिस में फैल जाती है। सभी लोग ऑफिस में बस मिस्टर पार्क और एरियम के रिलेशनशिप के बारे में बात कर रहे थे। लोग तो यहाँ ये भी कहने लगते हैं कि एरियम प्रेग्नेंट है और एक रात मोमी पार्क को ऑफिस के बाहर नशे की हालत में देखती है, इसलिए मोमी उसे संभालने के लिए जाती है और लिफ्ट लेकर किसी तरह उसे एक होटल में लेकर आती है और मिस्टर पार्क वहाँ बेहोश हो जाते हैं। अगली सुबह मिस्टर पार्क चुपचाप होटल से चले जाते हैं और जब मोमी ऑफिस जाती है तो सांग उसे बताती है कि मिस्टर पार्क नौकरी छोड़ चुके हैं और एरियम को भी ट्रांसफ़र कर दिया गया है। उसे एक मेल आता है जिसमें लिखा हुआ था कि मैं mask girl को पहचानता हूँ। ये देखकर वो डर जाती है और वहाँ से चली जाती है और बाथरूम में रोने लगती है। जब वो घर जा रही थी तो वो मिस्टर पार्क को मैसेज भेजती है कि मुझे आपसे मिलना है और तभी एक आदमी उसे पीछे से टच करता है। मोमी उसे पूछती है, तुमने मुझे क्यों छुआ? तुमने मेरा बम टच किया। जिस पर वो आदमी कहता है, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। जिस पर दोनों के बीच झगड़ा हो जाता है और वो उस आदमी को लेकर पुलिस स्टेशन पहुंचती है और उस आदमी के खिलाफ रिपोर्ट लिखवाती है, लेकिन वो कहता है कि मैं तुझ जैसी लड़की को छुऊंगा ही क्यों। मोमी उसे पीटने लगती है और चिल्लाने लगती है कि तूने ही मुझे वो ईमेल भेजा और वो पुलिस को बताती है कि यही वो आदमी है जिसने मुझे मैसेज भेजा और ये मुझे ब्लैकमेल कर रहा है। एक पुलिस ऑफिसर कहता है कि इस मामले को यही रफा दफा कर लो, तुम दोनों तो नौकरी करते हो, वो मोमी से भी कहता है कि भूलो मत, तुमने अभी इसे पीटा है। अब ये सुनकर मोमी इस केस को जाने देती है। फिर वो अपने घर आती है और अपने अकाउंट को सस्पेंडेड देखकर काफ़ी सैड हो जाती है। लेकिन एक यूज़र अभी भी ऑनलाइन था, जिसका नाम है वंस अपॉन अ प्रिंस, और उसे काफ़ी दुख है कि mask Girl का अकाउंट सस्पेंड हो गया है। दोनों एक दूसरे से बातें करने लगते हैं और पता चलता है कि वो दूसरा यूज़र कोई और नहीं बल्कि मोमी के ऑफ़िस में काम करने वाला वर्कर मिस्टर ओ है। एपिसोड टू में हमें मिस्टर ओ के बारे में बताया जाता है जिन्हें अकेले रहना पसंद है। वो बचपन से ही ऐसे ही हैं। बचपन में भी लोग उसे बहुत तंग किया करते थे, स्टूडेंट उसे बुली करते थे और इसीलिए वो चुप चुप रहने लगा है। वो एडल्ट वीडियोस से बिल्कुल एडिक्टेड हो गया है और वैसे ही वो एक लड़की के पुतले को अपने घर पर रखता है अपने एंटरटेनमेंट के लिए और उसी के साथ वो अपना बर्थडे सेलिब्रेट करता है। उसकी माँ उसे कॉल करती है और अपने बेटे की बर्थडे की चिंता नहीं है। उसकी माँ तो एक ट्रिप पर जाना चाहती है जिसके लिए वो अपने बेटे से पैसे और कपड़े मांगती है और अपने बेटे पर बहुत चिल्लाती है और वो हमेशा चाहती थी कि उसका बेटा डॉक्टर बने, लेकिन वो नहीं बन पाया। और उसकी माँ कहती है कि मैं तो बस यही चाहती हूँ कि मैं तेरे बच्चे को अपने गोद में खिलाऊं। ऑफ़िस में भी मिस्टर ओ अकेले रहते हैं और उन्हें अभी भी लोगों से डर लगता है, इसीलिए वो किसी से भी आई कांटेक्ट बनाकर नहीं रह सकते और वो लोगों के हाथ देखते हैं। ऐसे ही एक दिन वो ऑफ़िस में गौर करते हैं कि मोमी के दोनों हाथों में एक ही जगह काले तिल हैं और फिर वो घर जाकर लाइव स्ट्रीम में mask Girl के वीडियो को देख रहा था, जो उसे बहुत अच्छी लगती है। भले ही उसका चेहरा ढका हुआ हो, लेकिन वहाँ पर वो नोटिस कर लेता है कि उस लड़की के भी दोनों हाथों में काला तिल है और वो समझ जाता है कि ये मोमी है और उसे मोमी से प्यार हो जाता है, क्योंकि उसके लिए मोमी बहुत स्पेशल है। हर दिन Mask Girl का वो वीडियो देखकर अपना रात गुजारता था। उसका पूरा रूम Mask Girl के तस्वीर से भरा हुआ है। फिर हम उसी रात को देखते हैं जब ऑफ़िस के सभी लोग बैठकर डिनर कर रहे थे और वहाँ पर एक एम्प्लॉय मिस्टर पार्क को दिखाता है कि लाइव स्ट्रीम में Mask Girl नाम की एक लड़की धूम मचा रही है, जिस पर मोमी घबरा जाती है। फिर जब मिस्टर ओ घर जाते हैं, वो मोमी यानी कि Mask Girl के वीडियोस को देखते हैं और उसमें वो कह रही होती है कि उसके बॉस शायद उसे पसंद करते हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी वाइफ से झूठ कहा कि वो गाड़ी में अकेले थे। ये सुनकर मिस्टर ओ को अच्छा नहीं लगता। इसलिए अगले दिन मिस्टर ओ प्रैक्टिस करने लगते हैं कि वो किस तरीके से मोमी को प्रपोज करेंगे। एक रात काम करने के बाद अपने ऑफ़िस से वो बाहर खड़ा रहता है इस इंतज़ार में कि मोमी कब बाहर आएगी। और ये वही रात है जब मोमी को पता चल गया था कि एरियम और मिस्टर पार्क का अफेयर चल रहा है। मिस्टर ओ भी अंदर जाकर देखते हैं कि आखिर मिस्टर पार्क दोबारा ऑफ़िस में क्यों जा रहे हैं और वो देखते हैं कि मिस्टर पार्क और एरियम का अफेयर चल रहा था और ये देखकर वो काफ़ी खुश हो जाते हैं क्योंकि ये सब देखकर अब मोमी मिस्टर पार्क को पसंद नहीं करेगी। घर आकर मिस्टर ओ Mask Girl यानी कि मोमी का लाइव स्ट्रीम देख रहा था। नशे में वो अपने कपड़े उतारने लगती है, ये देखकर मिस्टर ओ को अच्छा नहीं लगता। अगले दिन ऑफ़िस में मिस्टर ओ मोमी से जाकर बात करते हैं और चिल्लाकर कह देते हैं कि बॉस को भूल जाओ, वो शादीशुदा है। वो चिल्लाकर कह देता है कि मैं मोमी से प्यार करता हूँ। मोमी भी उसे कह देती है कि मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। दोनों किस करते हैं, लेकिन ये तो बस उसका इमेजिनेशन था।
उस रात घर जाते वक्त मिस्टर ओ मोमी से कुछ कहना चाहते थे। वो इधर उधर की बातें करके वहाँ से चला जाता है। फिर वो देखता है कि मोमी पार्क जो नशे में था उसे टैक्सी में बिठाकर वहाँ से चली जाती है। उसे नहीं पता था कि मिस्टर ओ भी उसका पीछा कर रहे थे। ये सब देखकर उसे काफ़ी जलन महसूस हो रहा था और उसी ने मोमी को मेल भेजा था कि उसे मोमी के असलियत के बारे में पता है। फिर हम वो सीन देखते हैं जब घर आकर mask Girl यानी कि मोमी उसे यूज़र से बात कर रही थी। Mask Girl उसे मिलने के लिए बुलाती है, जिस पर मिस्टर ओ चौंक जाते हैं, लेकिन वो टाइम पर रिप्लाई नहीं दे पाता, इसीलिए mask Girl एक दूसरे यूज़र हैंडसम मॉन्क से मिलने का सोचती है और वो मास्क लगाकर हैंडसम मॉन्क नाम के एक लड़के से मिलने जाती है। दोनों डिनर कर रहे होते हैं, लेकिन मोमी मास्क ना उतारने के बहाने से कहती है कि मुझे भूख नहीं लगी है, लेकिन जब वो लड़का जिद करता है तो मोमी अपना मास्क हटाती है और वो लड़का बस उसे देखते ही रहता है और कहता है, तुम तो बहुत खूबसूरत हो, मास्क क्यों लगा कर रखती हो? फिर दोनों एक दूसरे से खुलकर बातें करने लगते हैं और वो लड़का मोमी के साथ ड्रिंक करता है और अपने बारे में बता रहा होता है कि वो सिर्फ़ कोरिया में रहता है, जबकि उसका पूरा परिवार अमेरिका में रहता है और उसे यहाँ थोड़ा सा अकेलापन महसूस होता है। हैंडसम मॉन्क मोमी से कहता है कि तुम भी अगर अमेरिका जाओगी तो बहुत पॉपुलर हो जाओगी। मोमी कहती है, मैं तो सर्जरी करवाने वाली थी, लेकिन वो लड़का कहता है, ऐसा मत करना, तुम बहुत अट्रैक्टिव हो। ये सुनकर मोमी खुश हो जाती है। उसे पहली बार कॉम्प्लीमेंट जो मिला, लेकिन पता चलता है कि ये सब कुछ नाटक था, क्योंकि हैंडसम मॉन्क ट्विटर पर जाकर अपने सारे दोस्तों को बता देता है कि वो Mask Girl से मिला जो बहुत भद्दी दिखती है, वो बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं है। ये सब देखकर मिस्टर हो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं। फिर कहीं शांत जगह पर बातें करने के लिए हैंडसम मॉन्क मोमी को लेकर एक होटल में जाता है और उसे कहता है, तुम जाकर कमरे में वेट करो। वो अपने कमरे में चली जाती है। तो वही मिस्टर ओ मोमी की बहुत चिंता कर रहे थे और उसे मैसेज करते हैं कि तुम कहाँ हो। हैंडसम मॉन्क कमरे में आ जाता है और उसके साथ ज़बरदस्ती करने लगता है। मोमी उसे रोकती है और कहती है, मुझे घर जाना है। और जितना खर्चा हुआ वो उसे पैसे देकर वहाँ से चली जाती है, लेकिन तभी वो लड़के के मुँह से सच्चाई निकल जाता है कि इतनी बदसूरत लड़की हो फिर भी तुम्हारे इतने तेवर है। मोमी उसे एक जोर का थप्पड़ लगाती है, जिसके बाद वो मोमी के साथ ज़बरदस्ती करने लगता है, लेकिन मोमी उसे रोकने के लिए उसे लड़ने लगती है और लड़का बिस्तर से नीचे गिर जाता है और उसका सिर एक स्लैब से टकरा जाता है और वो गिरकर मर जाता है। ये देखकर मोमी बहुत ज़्यादा घबराने लगती है और डर के मारे वो कांप रही थी। वो एम्बुलेंस को कॉल करने का सोचती है, तभी मिस्टर ओ का मैसेज को देखकर वो उसे तुरंत कहती है होटल में आने के लिए। ये सोचकर कि वो बस उसकी मदद करना चाहते हैं। तो मिस्टर ओ फटाफट वहाँ पहुँच जाते हैं और देखते हैं कि वहाँ एक लड़का मर गया है। मोमी उसे बताती है कि उस लड़के ने मेरे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की और वो रोने लगती है। मोमी सोचती है कि वो पुलिस को सब बता देगी कि वो सेल्फ डिफेंस में इस लड़के को मारी है, लेकिन मिस्टर ओ कहते हैं कि तुम्हें फिर भी कुछ साल जेल में ही रहना पड़ेगा क्योंकि तुम अपनी मर्जी से इस लड़के के साथ होटल में आई थी। मिस्टर ओ मोमी से कहते हैं कि तुम यहाँ से चली जाओ।
मिस्टर ओ उस लड़के के बॉडी को काट कर सूटकेस में भरकर ठिकाने लगाने का सोचते हैं, लेकिन तभी वो देखते हैं कि वो लड़का ज़िंदा है और डर के मारे मिस्टर ओ उसे मार डालते हैं। फिर वो उसे लगातार स्टैप करते रहते हैं तो वहीं घर पर जब मोमी नहा के खुद को आईने पे देखती है तो वो खुद को बदसूरत दिखती है और वो रोने लगती है। फिर अगली सुबह मिस्टर ओ अपने ऑफ़िस पहुँचते हैं, लेकिन मोमी वहाँ नहीं होती। पता चलता है कि मोमी अपना जॉब छोड़ चुकी है। ये सुनकर सांग चौंक जाती है और उसे कॉल करती है, लेकिन कॉल नहीं लगता। मिस्टर ओ जाते हैं एचआर के पास मोमी का एड्रेस मांगने के लिए। इसके बाद वो मोमी के घर पहुँच जाते हैं, लेकिन वो दरवाज़ा नहीं खोल रही होती। इसके बाद mask girl live stream announce करती है कि ये उसका आखिरी लाइव स्ट्रीम होगा। ये देखकर मिस्टर ओ चौंक जाते हैं और वो तुरंत मोमी के घर पहुँच जाता है। वो दरवाज़ा पीटने लगते हैं और दरवाज़ा वो खोलती है। वो अभी भी मास्क पहनी हुई थी। वो उसे कहती है अंदर आने के लिए। मिस्टर ओ उसे पूछते हैं, तुमने जॉब क्यों छोड़ दी? मोमी कहती है, जो कुछ भी हुआ होटल में, उसके बाद मैं नॉर्मल ज़िंदगी जीने का नाटक नहीं कर सकती। मोमी उसे पूछती है, तुम तो वही हो, वंस अपॉन अ प्रिंस। और तब उसे समझ आ जाता है कि वो मिस्टर ओ ही हैं जिसने उसे ईमेल भेजा था। मिस्टर ओ बताते हैं कि मैंने तुम्हें मिस्टर पार्क के साथ होटल में जाते हुए देखा था। मैं खुद को कंट्रोल नहीं कर पाया, मैं बहुत गुस्सा हो गया था, क्योंकि मैं पहली बार किसी के लिए ऐसा फील कर रहा था। ये सब सुनकर मोमी फूट फूट कर रोने लगती है। मोमी कहती है कि अब मैं एक नई शुरुआत करूँगी। मिस्टर ओ पूछते हैं तो फिर मेरा क्या होगा? ये सोचकर के मोमी उसे भूल जाएगी। वो उसके साथ ज़बरदस्ती करता है और उसका रेप करता है। और जैसे ही वो मोमी का मास्क उतारता है, वो देखता है कि मोमी ने अपना प्लास्टिक सर्जरी करवाया है, जिसके बाद मोमी मिस्टर ओ को मार डालती है। एपिसोड थ्री में हम मिलते हैं मिस्टर ओ की माँ से, जिसका नाम है किम क्यून जा। कहानी जाती है 1974 में और किम हमें अपने बारे में बताती है कि वो एक गरीब घर से है, इसलिए वो कभी किसी लड़के को डेट नहीं की। उसके मम्मी पापा ने उसके लिए एक लड़के को चुना जो काफ़ी अच्छा नौकरी करता था और किम को शक्ल सूरत से फ़र्क नहीं पड़ता था, इसलिए वो उस लड़के से शादी कर ली। लेकिन शादी सिर्फ़ तीन साल तक टिक पाई, लेकिन फिर भी उसने खुद को संभाल लिया क्योंकि उसके पास उसका बेटा ओ नाम था और किसी तरह खर्च उठाने के लिए वो छोटे मोटे काम करती थी, जैसे कि बर्तन धोना, पब्लिक टॉयलेट साफ़ करना, टैक्सी चलाना और आखिर में बहुत मेहनत करने के बाद किम अपना एक रेस्टोरेंट खोल देती है। उसके रेस्टोरेंट के बगल में एक और औरत अपना रेस्टोरेंट चलाती थी और हमेशा दोनों के बीच झगड़ा होते रहता था। अपने बेटे को पालने के लिए वो बहुत कुछ करती थी, लेकिन वो देखती है कि जब भी उसका बेटा स्कूल से आता था तो उसके शरीर में चोट के निशान होते थे, जिस पर मिस्टर ओ यानी कि ओ नाम झूठ कहता था कि वो खेलते समय गिर जाता था। किम बताती है कि उसका बेटा पढ़ाई में बहुत अच्छा था और वो सपना देख रही थी कि उसका बेटा बड़ा होकर डॉक्टर बनेगा। लेकिन सही मायनों में तो मिस्टर ओ यानी कि ओ नम बहुत छोटे उम्र से ही एडल्ट मैगजीन से एडिक्टेड हो चुके थे। फिर आखिर में ओ नम को सोल यूनिवर्सिटी में एक्सेप्ट कर लिया गया। हालाँकि उसने डॉक्टर की पढ़ाई नहीं की। नौकरी मिलने के बाद ओ नम बदल गया और वो अकेले रहना चाहता था, जिस पर उसकी माँ उसके खिलाफ थी, क्योंकि वो अपने बेटे के साथ रहना चाहती थी, क्योंकि उसने अपने बेटे के परवरिश के लिए क्या क्या नहीं किया। आखिर में ओ नाम अपना घर छोड़कर चला जाता है।
फिर एक दिन किम अपने बेटे से मिलने जाती है तो ओनम अपनी माँ से कहता है, यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है, जिस पर उसकी माँ गुस्सा हो जाती है और अपने बेटे से रिश्ता तोड़ देती है। लेकिन अभी भी उसे भरोसा है कि उसके बेटे को उसकी गलती का एहसास होगा और वो वापस आ जाएगा। लेकिन अब तो किम को लग रहा है कि जैसे उसका बेटा गायब ही हो गया है। एक दिन किम ऑफिसर्स को लेकर जाती है अपने बेटे के अपार्टमेंट में और अंदर बहुत ज़ोर की बदबू आ रही थी और वहाँ किम को अपने बेटे का सेक्स डॉल मिल जाता है। अपार्टमेंट के फ्रिज के अंदर एक डेड बॉडी मिलता है जिसे देखकर किम बेहोश हो जाती है। न्यूज़ चैनल पर इस न्यूज़ को कवर किया जाता है और अस्पताल में होश आने के बाद किम उन दोनों ऑफिसर से पूछती है कि क्या उस फ्रिज में मेरे बेटे की लाश तो नहीं है? वो है कौन? जिस पर ऑफिसर कहते हैं कि अभी तक हमें नहीं पता चला कि वो आदमी कौन है। जिस पर किम काफ़ी रिलैक्स फील करती है कि चलो उसका बेटा तो नहीं मरा, लेकिन उन दोनों ऑफिसर्स को लगता है कि शायद उस आदमी को मिस्टर ओ नहीं मारा है, जिस पर किम गुस्सा हो जाती है क्योंकि उसके हिसाब से उसका बेटा ऐसा नहीं कर सकता। फिर दोनों ऑफिसर्स ऑफ़िस जाते हैं जहाँ ओ नाम काम करता था और वहाँ के एम्प्लॉय से वो पूछताछ करते हैं। तो एक लड़की कहती है कि उसने लास्ट ओनाम को देखा था जब मोमी जॉब छोड़कर चली गई थी। सांग से भी पूछताछ होती है और वो बताती है कि ओ नाम किसी से बात नहीं करता था और उसकी बेस्ट फ्रेंड मोमी उसे कहा करती थी कि ओ नाम उसे गंदे नज़रों से देखता है। मोमी के घर पर भी दोनों ऑफिसर पहुँच जाते हैं और लैंड लेडी बताती है कि वो लड़की तो बहुत पहले ही घर छोड़कर चली गई और पुलिस को वो बता देती है कि शायद उस लड़की ने प्लास्टिक सर्जरी करवाई है। ऑफिसर्स पूछते हैं, क्या वो लड़की कभी अपने बॉयफ्रेंड को लेकर घर आती थी? लैंड लेडी कहती है कि कभी भी नहीं, बस वो ज़ोर से म्यूज़िक चलाकर डांस किया करती थी। अब मीडिया में सारे चीज़ों को दिखाया जाता है, जैसे कि ओनाम अपने घर पर सेक्स टॉय रखता था और उसके कंप्यूटर पर बहुत सारे अडल्ट वीडियोस मिले हैं जो कि इलीगल है। और कुछ साइकोलॉजिस्ट का कहना है कि ओ नाम बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था, वो सेक्स को लेकर कुछ ज़्यादा ही उत्तेजित था, उसका दिमाग खराब हो गया था। ये सब देखकर किम बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है क्योंकि उसके हिसाब से उसका बेटा बहुत ही भोला भाला है, वो इन सब चीज़ों में कभी भी दिलचस्पी नहीं ले सकता। फिर वो उसके अपार्टमेंट जाती है और एक कंप्यूटर एक्सपर्ट से अपने बेटे का कंप्यूटर चालू करवाती है और वॉलपेपर पर mask girl का फ़ोटो लगा था, जिसे देखकर वो तो शॉक्ड हो जाती है, पर उसे कंप्यूटर चलाना नहीं आता और वो अपने बेटे के केस को सॉल्व करना चाहती है, इसीलिए वो जाती है कंप्यूटर सीखने के लिए। इसके बाद वो घर आकर अपने बेटे के कंप्यूटर को चेक करती है और उसे mask girl का अकाउंट मिलता है और वो सोचने लगती है कि अगर बेटे को ढूंढना है तो इस लड़की को पहले ढूंढना होगा। उसे पता चल जाता है कि उस लड़की का नाम मोमी है। किम अपने बैंक अकाउंट से बहुत सारा पैसा विड्रॉ करवाती है तो वहीं उसे पता चलता है कि उस चुड़ैल यानी कि mask girl को एक और लड़का ढूंढना चाहता है, जिसका नाम है टेडी। किम उस लड़के से बात करने लगती है और वो लड़का रिप्लाई में कहता है कि वो एक लड़की को जानता है जो शायद mask girl है। वो उसे एक वीडियो भेजता है जिसमें एक लड़की एक मॉल के बाहर डांस कर रही थी, लेकिन किम लिखती है कि इस लड़की का चेहरा तो बिल्कुल अलग है, जिस पर वो लड़का टेडी कहता है कि हो सकता है कि mask girl ने प्लास्टिक सर्जरी करवाई हो।
उस रात दोनों पुलिस ऑफिसर किम को कॉल करते हैं और वो मुर्दा घर पहुँचती है अपने बेटे के डेड बॉडी को देखकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है। क्या इस दिन को देखने के लिए वो अपने बेटे के पीछे दिन रात लगी रही? न्यूज़ चैनल में बताया जाता है कि मिस्टर ओ के मरने के पीछे शायद मोमी का हाथ हो सकता है। अपने बेटे के फ्यूनरल के बाद किम डाइसन पहुँच जाती है जहाँ मोमी का घर है और वो मोमी के घर तक पहुँच जाती है, लेकिन घर की नौकरानी जाकर किम को बताती है कि मैडम ने बहुत साल पहले ही अपनी बेटी से रिश्ता तोड़ दिया है और मैडम को भी नहीं पता कि उसकी बेटी अभी कहाँ है, ना ही वो जानना चाहती है तो वो आपकी मदद नहीं कर सकते। फिर जैसे ही मोमी की माँ बालकनी पर आती है, उसे देखकर किम बहुत ज़ोर से चिल्लाने लगती है और कहती है बाहर आने के लिए। इसलिए घर की नौकरानी पुलिस को बुला लेती है। किम को पुलिस स्टेशन लाया जाता है, जहाँ एक ऑफिसर उसे वार्निंग देता है कि आप दोबारा उसके घर में जाएँगे तो हमें आपको मजबूरन अरेस्ट करना होगा। और वो बताता है कि उस औरत का एक हस्बैंड था जो बहुत पहले मर गया। घर जाकर किम फिर से टेडी से बात करती है और किम को लगता है कि हो सकता है mask Girl देश छोड़कर भाग गई हो। एक दिन किम के तीन दोस्त किम से मिलने के लिए आती हैं और वो अपने बेटे की बहुत तारीफ़ करने लगती है कि मेरा बेटा दुनिया का सबसे अच्छा बेटा था और वो रोने लगती है और उसकी दोस्त उसे संभालती हैं। अपने दोस्तों से उसे एक औरत के बारे में पता चलता है जिसके पास हर सवालों का जवाब होता है। इसलिए किम उस औरत के पास जाती है और उसे मोमी के बारे में पूछती है, जिस पर वो औरत बताती है कि वो पश्चिम में है। किम कहती है तो क्या मैं अब पूरा पश्चिम ढूँढने के लिए बैठ जाऊँ? सही सही बताओ कि वो कहाँ है। और वो ढेर सारा पैसा उसे देती है, जिसके बाद वो औरत किम को बता देती है कि मोमी गांगचियोन में है। गांगचियोन पहुंचकर वो वहाँ देखती है कि ये जगह तो बिल्कुल वैसा ही है जहाँ वो लड़की नाच रही थी। फिर किम उस इवेंट कंपनी में जाती है जिसके लिए मोमी काम करती है और एक आदमी मोमी को पहचान लेता है और कहता है कि इसका नाम तो यूमी है और वो जॉब छोड़ चुकी है, शायद उसे कोई अच्छा जॉब मिल गया होगा। फिर वो दिन रात उस चुड़ैल को यानी कि उस लड़की को ढूँढने में लगी रहती है और आखिर में एक फास्ट फ़ूड की दुकान पर उसे वो चुड़ैल यानी कि यूमी दिखने को मिल जाती है। किम उसके पीछे जाती है और एक होटल में पहुँचती है, लेकिन एक आदमी उसे रोक लेता है और पूछने पर किम कहती है कि मैंने एक लड़की को देखा अंदर जाते हुए, वो मेरी बेटी है, उसने स्कर्ट पहनी हुई है, जिस पर वो लड़का कहता है अच्छा वो लड़की, उसका नाम तो मीए है। ये सुनकर किम चौंक जाती है कि असली में उस लड़की का नाम है क्या। फिर वो होटल के बाहर आकर अपनी गाड़ी पर बैठकर ही समय बिताती है। फिर उसकी आँख लग जाती है और वो सपने में इस चुड़ैल लड़की को देखती है जो उसके बेटे को मार डालती है, जिसे देखकर वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है। फिर जैसे ही यूमी को होटल से बाहर आते हुए वो देखती है, वो उस लड़की का पीछा करती है और जब सुबह हो जाती है तो किम उस सैलून में जाती है जहाँ यूमी भी गई हुई थी और हर वक्त किम का ध्यान यूमी पर ही होता है और वो सोचने लगती है कि ये लड़की एक नेकलेस पहनी हुई है और मैंने इस नेकलेस को कहीं तो देखा है। फिर वो घर आकर Mask Girl के तस्वीर को देखती है जिसमें भी वो लड़की वही नेकलेस पहनी हुई थी और वो श्योर हो जाती है कि यह लड़की ही Mask Girl है। फिर वो एक टैक्सी कंपनी ज्वाइन करती है और एक टैक्सी ड्राइवर बनकर अपने मिशन को कंप्लीट करने में लगी रहती है और वो एक आदमी से इलीगल बंदूक खरीदती है। पता नहीं किम उस लड़की के साथ क्या करने वाली है।
फिर जैसे ही एक रात यूमी उस होटल से बाहर आती है तो किम उस लड़की को अपनी टैक्सी में लिफ्ट देती है और उसे बात करने लगती है कि तुम तो मेरी बिल्कुल बेटी जैसी दिखती हो। फिर मौका देखकर वो यूमी को टेजर से बेहोश कर देती है और उसे एक वीरान जगह लेकर जाती है और उसे बाँध कर रखती है। किम उस लड़की को बहुत मारती है और उसे अपने बेटे की तस्वीर दिखाती है, जिस पर यूमी कहती है कि मैं इस लड़के को नहीं जानती और कहती है मैंने उस आदमी को ज़िंदगी में कभी नहीं देखा। अब वो अपना नाम चूने बताती है, लेकिन किम को उस लड़की की बातों पर यकीन नहीं होता, क्योंकि वो तो कपड़ों की तरह अपनी नाम बदलती है और किम उसे वही नाचने वाली लड़की का तस्वीर दिखाती और पूछती है, तुम यही हो ना? ये देखकर वो लड़की चौंक जाती है और पूछती है कि आपको ये कहाँ से मिला? फिर किम उस लड़की के चेहरे पर मास्क लगा देती है और उसे बंदूक से मार देने वाली थी। फिर किम देखती है कि ये लड़की भी वही नेकलेस पहनी हुई है जो mask girl पहनती थी। चूने रोने के बजाय हंसने लगती है और कहती है कि आप जिस लड़की को ढूंढ रहे हो, मैं उसे पहचानती हूँ। एपिसोड फोर में हम चूने के बारे में देखते हैं। 1999 में चूने एक नई स्कूल में ट्रांसफ़र हुई थी और उसकी क्लासमेट्स चूने को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। फिर उस क्लास में एक लड़का आता है, ब्यू यंग, जो काफ़ी गुड लुकिंग था और सभी लड़कियाँ उस पर लट्टू थी और वो एक आइडल बनने की तैयारी कर रहा था और चूने तो उसे पहली बार देखते ही प्यार करने लगती है। फिर जब स्कूल की छुट्टी हो जाती है तो चूने एक दुकान पर काम कर रही थी और वहाँ पर ब्यू यंग अपने दोस्तों के साथ आता है और वहाँ दोनों बातें करने लगते हैं और यंग कहता है कि चूने मेरी दादी का भी नाम था और मैं खुश हूँ कि तुम यहाँ पर काम करती हो। और वो चूने को बहला फुसला कर उसके दुकान से शराब और सिगरेट खरीद कर चला जाता है, भले ही वो अंडर एज हो। फिर एक रात यंग चूने को अपने बर्थडे पार्टी में बुलाता है और उसे ड्रिंक करने के लिए कहता है। ये उसका फ़र्स्ट टाइम है, इसीलिए उसकी हालत थोड़ी खराब हो जाती है। यंग चूने के लिए फ़िक्र करता है और कहता है कि तुम्हें इतना नहीं पीना चाहिए था। अब ये सब कहने के बाद वो चूने से बहुत सारे पैसे माँगता है और कहता है कि बहुत खर्चे हो रहे हैं और मैं तुम्हें अगले हफ़्ते लौटा दूँगा। और भोली चूने उसकी बातों में आ जाती है और उसे पैसे दे देती है, लेकिन एक हफ़्ता गुजर जाता है, यंग उसे पैसे नहीं लौटाया। लेकिन भोली लड़की जब भी यंग को पैसों की ज़रूरत होती थी तो चूने उसे पैसे देने से हिचकिचाती नहीं थी। अब कुछ और साल गुजर जाते हैं, चूने एक रेस्टोरेंट में काम कर रही थी। टीवी में एक गाना चल रहा था जिसमें वो यंग को डांस करते हुए देख रही थी। वो यंग को मैसेज करती है और उसे उसके डेब्यू के लिए बधाई देती है, लेकिन एक महीने गुजर गए, यंग की तरफ़ से कोई जवाब नहीं आया। वो तो अब बहुत फ़ेमस हो गया था, लड़कियाँ उसके लिए दीवानी थी और अब तो यंग चूने को भूल चुका था। रात में यंग अपने एक साथी के साथ सिगरेट पी रहा था और वो लोग बात कर रहे हैं उस लड़की के बारे में जो भीड़ में उसका नाम पुकार रही थी। यंग ने उस लड़की को इग्नोर कर दिया था, जिस पर यंग कहता है कि मैं उस लड़की को पहचानता हूँ, वो सिर्फ़ मेरे लिए बैंक अकाउंट थी। लेकिन चूने छुपके से ये सब कुछ सुन रही थी और वो रोने लगती है। उसका दिल टूट जाता है कि यंग उसे कभी पसंद करता ही नहीं था और यंग से बदला लेने के लिए स्कूल में खींचे गए कुछ तस्वीर जिसमें यंग बहुत ज़्यादा ड्रिंक और सिगरेट पी रहा था, वो सारे फ़ोटोज़ वो ऑनलाइन पोस्ट कर देती है। इसके बाद चूने अपना प्लास्टिक सर्जरी कराती है और एक मॉल के सामने नाचने लगती है पैसे कमाने के लिए और वहाँ उसे एक दिन यंग दिख जाता है वो भी फटेहाल हालत में, यानी कि उसका करियर खत्म हो चुका है सिर्फ़ चूने के वजह से। और जब चूने उसे बताती है कि मैं तुम्हारी दोस्त हूँ, हाई स्कूल में तुम्हारे साथ पढ़ती थी, चूने यंग उसे देखकर चौंक जाता है क्योंकि चूने तो अब बहुत ही खूबसूरत हो गई है। और दोनों चूने के घर में इंटीमेट होते हैं और अब तो यंग के पास घर जैसा कुछ है ही नहीं, बस एक सेकेंड हैंड कार है। वो छोटे मोटे काम करने से डरता है और इस सब के लिए चूने खुद को गिल्टी महसूस करती है और इसीलिए वो यंग से कहती है कि जब तक तुम्हें जॉब नहीं मिलता तो मेरे घर में रह सकते हो। चूने एक बार में जाती है डांसिंग और सिंगिंग का जॉब करने के लिए और उसे जॉब मिल जाता है और उसे मर्द लोग बहुत पसंद करते हैं और कुछ समय में वो क्लब की स्टार बन जाती है। लेकिन कुछ समय के बाद उस बार में एक और लड़की आती है जो कोई और नहीं बल्कि मिये है और वो आते ही चूने का फ़र्स्ट स्पॉट छीन लेती है। यानी कि अब क्लब की नंबर वन स्टार वो है और कस्टमर के लिए वो अपना नाम ए रियूम रखती है और कभी कभार दोनों लड़की के बीच झगड़ा भी हो जाता है क्योंकि मिये चूने का नंबर वन स्पॉट छीन चुकी है। दोनों हाथापाई तक उतर आते हैं, फिर वहाँ उनकी बॉस आती है और पूछती है कि तुम दोनों क्यों लड़ रही हो। चूने कहती है कि ये लड़की मेरे कस्टमर छीन रही है, लेकिन उनकी बॉस तो बस मिये की तारीफ़ करती है और कहती है कि तुम चिंता मत करो, चूने तो बस तुमसे जल रही है। उसके बाद चूने उस क्लब को छोड़ देती है, लेकिन उसकी कहानी पर किम भरोसा नहीं करती। चूने उसे कहती है कि मैं आपसे झूठ क्यों बोलूँगी, मैं भी चाहती हूँ कि वो लड़की कुत्ते की मौत मरे। फिर दोनों मिलकर मिये यानी कि मोमी को ढूँढने लगते हैं और पता चलता है कि वो अब उस क्लब में काम नहीं करती। चूने उसे ढूँढने के लिए मदद करना चाहती है, लेकिन बदले में उसे पैसे चाहिए। इसके बाद चूने एक अपार्टमेंट में जाती है और वहाँ वो मोमी से मिलती है। यानी कि चूने किम को चूना लगा रही थी, यानी कि वो किम से झूठ बोल रही थी और कहती है कि ये बात सच है कि वो दोनों उस क्लब में मिले और दोनों एक साथ काम करते थे, बिल्कुल किसी दोस्त की तरह, बहन की तरह। दोनों बिल्कुल एक जैसे थे और दोनों की पसंद भी बिल्कुल एक जैसी थी। मोमी चूने को अपना नेकलेस दे देती है और कहती है कि तुम पर यह ज़्यादा अच्छा लगता है। फिर एक दिन मोमी क्लब नहीं आती। चूने मोमी के अपार्टमेंट जाती है और देखती है कि उसे तो बहुत बुखार है। चूने उसे कहती है, जल्दी से हॉस्पिटल चलो, लेकिन मोमी नहीं मानती और कहती है, मैंने किसी को मार दिया है, इसलिए मैं हॉस्पिटल नहीं जा सकती। इसके बाद मोमी हिम्मत करके चूने को अपने अतीत के बारे में सब कुछ बता देती है। चूने मोमी से कहती है कि तुम्हें अपनी माँ के पास जाना चाहिए, लेकिन मोमी कहती है, मेरी माँ मुझे पुलिस के हवाले कर देगी और मैं देश छोड़कर भी नहीं जा सकती। ये सब करना इतना आसान नहीं है। फिर जैसे ही वह अपार्टमेंट से निकलती है, एक लड़का चूने का तस्वीर खींच लेता है। चूने जैसे घर आती है, देखती है कि यंग बिल्कुल वैसा ही है, उसे ना जॉब लगा है, ना वो घर का काम करता है, ना ही चूने के कुत्ते को खाना खिलाता है, बस दिन रात गेम खेलता है। इसलिए वो फ्रस्ट्रेट होकर यंग से कहती है कि तुम्हें घर छोड़कर जाना होगा, जिस पर यंग गुस्सा हो जाता और कहता है कि मैं नहीं जाऊँगा। और वो कहता है कि उसे पता है कि वो चूने ही थी जिसने यंग का करियर खत्म कर दिया। और वो कहता है कि तुम्हारे अकाउंट से फ़ोटो अपलोड हुआ था, जिस पर चूने घबराने लगती है और कहती है मैं वो नहीं थी। यंग उसे बहुत मारता है। बाहर आकर वो फास्ट फ़ूड दुकान के सामने रुकती है और वहाँ उसे वही लड़का मिलता है जो उसकी तस्वीर खींच रहा था और कहता है, मैं टेडी हूँ, मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। वो समझता है कि चूने mask girl है। चूने उस लड़की से कहती है, चले जाओ यहाँ से, वरना मैं पुलिस को बुला लूँगी। इसके बाद चूने मोमी के घर जाती है और वो कहीं जा रही थी, जिस पर चूने उसे कहती है, जहाँ भी जा रही हो मुझे लेकर चलो।
फिर चूने अपना अपार्टमेंट जाती है अपना सामान लेने के लिए जब यंग सो रहा था, लेकिन यंग जाग जाता है और पूछता है कि आधी रात तुम कहाँ जा रही हो, और वो झूठ कहती है कि मैं अपने कुत्ते को टहलाने के लिए जा रही हूँ। इसके बाद यंग चूने को बहुत मारता है। फिर अपने दोस्त को बचाने के लिए वहाँ पर मोमी भी पहुँच जाती है और उसके बाद दोनों बेस्ट फ्रेंड मिलकर यंग को मार डालते हैं। किम चूने को कॉल करती है, लेकिन कॉल अनअवेलेबल आता है। तभी उसे टेडी का मैसेज आता है और उसके मैसेज से पता चलता है कि चूने असली में Mask Girl को जानती है और दोनों दोस्त हैं। ये देखकर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और पहुंचती है चूने के घर के पास, जहां वो दोनों लड़कियां को देख लेती हैं। दोनों गाड़ी से निकलते हैं और मोमी चूने को बताती है कि वो शायद प्रेग्नेंट है। उसे नहीं पता कि यह बच्चा मिस्टर ओ का है या नहीं, लेकिन वो इस बच्चे को जन्म जरूर देगी और कहती है कि चाहे ये बच्चा कितना भी भद्दा दिखने में हो, ये मेरे लिए चांद का टुकड़ा होगा। किम उन दोनों का पीछा कर रही थी और वो दोनों लड़कियां एक तालाब के किनारे रुकती हैं यंग के बॉडी को ठिकाने लगाने के लिए। तभी वहां पर किम पहुंच जाती है और दोनों पर राइफल तान देती है। कहती है, मेरे बेटे को भी तुम लोगों ने ऐसे ही मारा था। मोमी और चूने कहने लगती है कि मैंने तेरे बेटे को मारा, तो वो कहती है कि मैंने तेरे बेटे को मारा। दोनों कहने लगती है कि मेरा नाम मोमी है, जिस पर किम कंफ्यूज हो जाती है और वो और भी ज्यादा गुस्सा हो जाती है। लेकिन तभी उसकी बंदूक जाम हो जाती है और जैसे ही दोनों लड़कियां दौड़ते हुए किम की तरफ आती हैं, गोली चल जाती है और चूने को गोली लग जाती है। ये देखकर मोमी बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और किम पर वो हमला करती है। जैसे ही मोमी को वो मारने वाली थी, पीछे से चूने आकर किम को मार डालती है और चूने जो बहुत ज्यादा घायल थी वो अपने दोस्त के सामने ही दम तोड़ देती है, जिस पर मोमी बहुत ज्यादा रो रही थी क्योंकि वही तो उसकी इकलौती बेस्ट फ्रेंड थी। किम के डेड बॉडी को उसी के गाड़ी के साथ पानी में डंप कर देती है। इसके बाद वहां पुलिस पहुंच जाती है और मोमी खुद को सरेंडर कर देती है और जैसे ही उसे पुलिस स्टेशन लाया जाता है, पूरी मीडिया वहां पहुंची होती है उसकी तस्वीर खींचने के लिए, क्योंकि मोमी ही तो Mask Girl है और वहां वो खुद को किसी सेलिब्रिटी से कम नहीं समझ रही थी, क्योंकि उसे भी ऐसा ही पॉपुलैरिटी चाहिए था। एपिसोड फाइव में कहानी जाती है उस समय जब Mask Girl यानी कि मोमी को अरेस्ट कर लिया जाता है और वो अब किसी सेलिब्रिटी से कम नहीं है। मीडिया भी सिर्फ उसी के खबर को कवर करती है, उसी की तरह कपड़े लोग पहनने लगते हैं। फिर कोर्ट में ट्रायल चलता है और Mask Girl की तरफ से लड़ने वाला लॉयर मोमी का बचाव करते हुए कहता है कि हैंडसम मॉन्क नाम का लड़का सिर्फ और सिर्फ Mask Girl से इसलिए मिलने आया था ताकि वो उसका फायदा उठा सके और मोमी ने जो कुछ भी किया वो सेल्फ डिफेंस में किया, जिस पर हैंडसम मॉन्क की माँ चिल्लाकर मोमी को गाली देने लगती है, इसलिए उन्हें कोर्ट से बाहर निकाल दिया जाता है। मोमी ने जो क्राइम किया है उसे देखकर जज उसे उम्र कैद की सजा सुनाती है। फिर हम उस समय को देखते हैं जब मोमी मिस्टर ओ के बच्चे को जन्म देती है, जिसका नाम वो मीमो रखती है, और अपने बेस्ट फ्रेंड के कुत्ते को लेकर अपनी माँ के पास जाती है और कहती है कि इस बच्चे का देखभाल करने के लिए, क्योंकि वो कुछ दिनों में देश छोड़कर जाने वाली है। वो अपनी बच्ची को अपनी माँ के घर के दरवाजे पर छोड़कर चली जाती है।
अब कहानी जाती है 2017 में और हम मीमो को देखते हैं, जो मोमी की बेटी है, और वो कहती है कि जन्म से वो अपनी माँ से कभी नहीं मिली, लेकिन हम देखते हैं कि उसे भी अपनी माँ की तरह सजना बहुत पसंद था। ये देखकर उसकी नानी काफ़ी नाराज़ होती थी। यहाँ तक कि मीमो को भी वही खाना पसंद था जो उसकी माँ मोमी को पसंद था। स्कूल में कोई भी पेरेंट्स अपने बच्चों को मीमो से दोस्ती करने नहीं देते थे क्योंकि उस लड़की की माँ mask Girl है। जिसके बाद वो छोटी लड़की मीमो जाकर इंटरनेट पर mask Girl सर्च करती है और अपनी माँ के बारे में उसे बहुत कुछ पता चलता है। फिर एक दिन वो अपनी माँ की तरह मास्क लगाकर अपने कमरे में नाच रही थी, तभी उसकी नानी कमरे में आ जाती है और गुस्से में उसे घर से बाहर निकाल देती है। रात भर बारिश हो रही थी और आखिर में उसकी नानी उसे घर ले आती है और उसकी देखभाल करती है। मीमो अपनी माँ के बारे में जानना चाहती है, जिस पर मोमी की माँ बताती है कि तुम्हारी माँ तो बचपन से ही बहुत अजीब थी। अब तो स्कूल में भी मीमो को लोग सीरियल किलर की बेटी कहकर चिढ़ाते हैं, इसलिए वो एक लड़की पर हाथ उठाती है और उस लड़की के पेरेंट्स जाकर स्कूल में कंप्लेंट कर देते हैं। इस वजह से उसे स्कूल से निकाल दिया जाता है और मीमो और उसकी नानी दूसरे जगह शिफ्ट कर जाते हैं, लेकिन उस बच्ची के माँ का अतीत उनके पीछे पीछे आ जाता है। फिर कहानी जाती है प्रेजेंट में, यानी कि 2023 में। अब तो मोमी अपनी माँ से बिल्कुल नफरत करने लगी है और वो अब नए स्कूल में ट्रांसफ़र होती है और उसे ये चुन नाम की लड़की के साथ बैठा दिया जाता है, जो मीमो को पसंद नहीं करती। पर हम देखते हैं कि ये चुन को उसके क्लासमेट भी पसंद नहीं करते, यानी कि वो क्लास में एक तरह की आउटकास्ट है और वो वापस जाकर मोमी के साथ बैठकर लंच करने लगती है। दोनों बातें करते हैं और वो कहती है कि वो उसकी दोस्त बनना चाहती है, लेकिन मीमो कहती है कि मुझे दोस्ती की ज़रूरत नहीं है। जब मीमो अपने घर पर होती है तो उसके स्कूल के सामने फास्ट फ़ूड वाली औरत उसे मैसेज करती है और उसका हालचाल पूछती है। अगले दिन स्कूल में कुछ लड़कियाँ ये चुन को बुली करते हैं और उसे बचाने के लिए वहाँ पर मीमो आती और वो सभी लड़कियों को डराती है हाथ में एक कांच का टुकड़ा उठाकर और कहती है, दम है तो सामने आ। ये सुनकर वो लड़कियाँ वहाँ से भाग जाती हैं। इसके बाद वो दोनों दोस्त बन जाती हैं और एक साथ दोनों बहुत वक्त बिताते हैं और वहाँ ये चुन अपने बारे में बताने लगती है कि उसके घर में उसके परिवार की हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। उसके पापा हमेशा पी कर आते हैं और उसकी मम्मी पर हाथ उठाते हैं। फिर वहाँ बारिश होने लगती है और दोनों भागते हुए स्कूल के बिल्डिंग के अंदर आ जाते हैं। ये चुन बताती है कि वो तो चाहती है कि उसके पापा मर जाएं। मीमो उसकी बातों को समझती है और उससे भी वो अपनी माँ के बारे में बता देती है कि उसकी माँ उसे जन्म से मिलने नहीं आई, न ही उसने उसके बारे में जानने की कोशिश की। ये सब बात करने के बाद दोनों और भी करीब आ जाते हैं और भी अच्छे दोस्त बन जाते हैं। फिर जब ये चून अपने घर आती है तो हम देखते हैं कि उसके घर का माहौल तो बिल्कुल ही अलग है जो वो कहती थी। उसके मम्मी पापा के बीच कोई प्रॉब्लम नहीं है, उल्टा ये चुन ही नखरे मारती है और वो अपने रूम में जाकर चैटिंग करती है और और फिर वो अपने दोस्त मीमो से झूठ कहने लगती है कि आज भी उसके पापा पी कर आए हैं और वो अपने कमरे में छुपी हुई है। फिर एक दिन क्लास में हंसी मजाक करने के वजह से दोनों लड़कियों को क्लास के बाहर निकाल दिया जाता है और कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि दोनों लड़कियां दोस्त से कुछ ज़्यादा ही हैं। एक दिन स्कूल से घर जाते वक्त मीमो अपने दोस्त को बता देती है कि उसकी माँ असली में जेल में है और वो पूछती है कि तुम्हारी माँ जेल में क्यों है। मीमो कहती है क्योंकि मेरी मम्मी ने किसी को मारा है। ये चून कहने लगती है कि हम दोनों को कहीं दूर जाकर एक साथ रहना चाहिए, पर उन दोनों को रहने के लिए घर देगा कौन।
उनके पास तो पैसे भी नहीं हैं। घर आकर ये चुन इंटरनेट पर Mask Girl के बारे में आर्टिकल्स पढ़ने लगती है, जो कि उसकी बेस्ट फ्रेंड की माँ है। ये देखकर ये चून हैरान रह जाती है और अगले दिन जब वो अपनी छोटी बहन को खाना खिला रही थी तो वो अपनी छोटी बहन का झूला बेच देती है और उसे जो पैसे मिलते हैं, वो जाकर वो अपने दोस्त को दिखाती है और कहती है कि हमारे पास इतने पैसे तो हैं नहीं कि हम कहीं एक साथ रह पाएँ। अब हम करेंगे क्या? फिर और पैसे जुगाड़ करने के लिए ये चून एक छोटी बच्ची को नकली के पॉप आइडल्स की फ़ोटो बेचने की कोशिश करती है। तभी वहाँ पर कुछ लड़कियाँ आ जाती हैं जो ये करते हुए ये चून को देख लेती हैं और उसे बहुत पीटती हैं। कुछ और पैसे जुगाड़ करने के लिए मोमी कैफ़े से एक लैपटॉप चुराने की कोशिश करती है, लेकिन वो पकड़ी जाती है और उसे पुलिस स्टेशन लाया जाता है और उसे छुड़ाने के लिए उसकी नानी पुलिस स्टेशन पहुँचती है और उसे बहुत पीटती है उसके इस हरकत के लिए। मीमो कहती है कि मैं अपना घर छोड़ने वाली थी और ये कहकर वो पुलिस स्टेशन से भाग जाती है। ये चून देर रात अपनी घर पहुँचती है, जिसके लिए उसके मम्मी पापा बहुत चिंता कर रहे थे और उसके पापा आकर उसे पूछते हैं कि तुम्हारी छोटी बहन का झूला किधर है? क्या तुम जानती हो जिस पर वो कहती है, मुझे नहीं पता। फिर उसे मीमो का कॉल आता है और उसे पूछती है कि क्या आज मैं तुम्हारे घर रुक सकती हूँ? जिस पर ये चून हैरान हो जाती है क्योंकि अगर उसकी बेस्ट फ्रेंड उसके घर आ जाती है तो उसे सब कुछ सच पता चल जाएगा। लेकिन वो झूठ कहकर मना कर देती है कि आज भी मेरे पापा पी कर आए हैं और वो बहुत ड्रामे कर रहे हैं। तो आज रात तुम अपने नानी के घर पर ही रह लो। ये सुनकर मीमो रात अपने क्लास में ही रहकर बिताती है और जब सुबह होती है तो कुछ लड़कियों को बात करते हुए सुनती है कि मीमो Mask Girl की बेटी है और उन लोगों के पेरेंट्स प्लान कर रहे हैं कि वो मीमो को स्कूल से निकलवा देंगे क्योंकि उस लड़की का स्कूल में रहना खतरनाक हो सकता है। जब क्लास में अटेंडेंस लिया जाता है तो मीमो क्लास में नहीं होती। ये चून से मिलने के लिए मीमो की नानी आती है उसे बात करने के लिए, लेकिन वो कहती है कि मुझे भी नहीं पता कि मीमो कहाँ है। वो हर जगह अपनी दोस्त को ढूंढती है, उसे कॉल लगाती है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता। जब वो घर आती है तो उसके मम्मी पापा और भाई बहन सब बाज़ार से घर आते हैं और मीमो उन सभी को देख लेते हैं और वो पूरा परिवार काफ़ी खुश था और वो समझ जाती है कि उसकी बेस्ट फ्रेंड ने अपने परिवार के बारे में उसे जो कुछ भी कहा वो सब कुछ झूठ था। इसके बाद मीमो ये चुन को कॉल करके उसे मिलने के लिए बुलाती है और मीमो अपनी दोस्त पर बहुत गुस्सा है और सोचती है कि ये चुन ने ही स्कूल में अफवाह फैलाया कि मीमो Mask Girl की बेटी है और दोनों में झगड़ा हो जाता है और वहाँ हम एक बूढ़ी औरत को देखते हैं जो मुस्कुराते हुए वहाँ से चली जाती है। ये औरत कौन है बाद में पता चलेगा। एपिसोड सिक्स में मोमी को जेल लेकर जाया जाता है क्योंकि उसे उम्र कैद की सज़ा हुई है। पूरी चेकिंग हो जाने के बाद उसे जेल के अंदर लाया जाता है उसके सेल में और वहाँ उसे एक और कैदी मिलती है जो जानती है कि मोमी ही Mask Girl है और उसने प्लास्टिक सर्जरी भी कराई है। सारे कैदी Mask Girl को लेकर कुछ ज़्यादा ही क्यूरियस लगते हैं और उसके सर्जरी की तारीफ़ भी करते हैं। तभी वहाँ पर एक और औरत आती है जिसका नाम यून सुख है और वो कैदी कहती है कि ये औरत यहाँ की डॉन है और सभी लोग उसकी इज़्ज़त करते हैं, यहाँ के वार्डन भी। उसके बड़े बड़े लोगों से अच्छे कनेक्शंस हैं और वो कैदी बताती है कि उस औरत ने अपनी ही पति और उसकी मिस्ट्रेस का मर्डर कराया था।
यून सुख मोमी को बुलाती है और उसे पूछती है कि क्या तुम ही mask Girl हो, और उसे एक थप्पड़ लगाती है और कहती है कि तुम्हारी शक्ल उसे मिलती है जिसने मेरे पति को फंसाया था। जब सारे कैदी खाना खा रहे थे तब एक लड़की को खाना नहीं दिया जाता क्योंकि उसने किसी दूसरे पति को फंसाया था और यून सुख ने कहा है कि उस लड़की को तीन दिन खाना ना दिया जाए, इसलिए मोमी उसके पास जाकर बैठ जाती है और उसे अपना खाना शेयर करती है। यून सुख और उसके गैंग के लोग गुस्से में मोमी को देखते रहते हैं और मोमी को कोई फर्क नहीं पड़ता। यून सुख के गैंग के लोग जाकर मोमी को परेशान करते हैं, लेकिन मोमी भी रुकने वाली में से नहीं थी। वो भी उनसे लड़ने लगती है और इस वजह से मोमी को आइसोलेशन चेंबर में बंद करके रखा जाता है क्योंकि उसने यून सुख के गैंग के साथ लड़ाई की। जब वापस अपने सेल में वो आती है तो उसकी साथी उसे बताती है कि यहाँ रहना है तो तुम्हें दुबक के रहना होगा, ज़्यादा लोगों से चुभोगी तो लोग तुम्हें ठोक के रख देंगे। लेकिन तब भी मोमी नहीं रुकती और अगले ही दिन जाकर यूनसुक के गैंग के एक लड़की के साथ लड़ाई करने लगती है और उसे दोबारा आइसोलेशन चेंबर में बंद करके रख दिया जाता है और वो हमेशा ऐसा ही करती है, वो रुकती ही नहीं। वो हर बार उन पर हमला करती है और उसे आइसोलेशन चेंबर में बंद कर दिया जाता है। यून सुख उस लड़की से तंग आ गई है और वो वार्डन से कहती है, mask Girl को हमेशा के लिए आइसोलेशन चेंबर में बंद कर दो, लेकिन ऐसा वो नहीं कर सकते क्योंकि ये नियम के खिलाफ है। और मोमी जैसे ही बाहर आती है वो फिर से उन तीनों लड़कियों के पीछे पड़ जाती है। यूनसुक वहां जाकर उसे कहती है कि हम दोनों एक दूसरे से दूर ही रहेंगे और हम अब तुम्हें परेशान नहीं करने वाले। अब ऐसे ही 2012 से 2023 आ जाता है। मोमी अभी भी जेल में ही है। वो थोड़ी सी बूढ़ी हो गई है और कैदियों को ऑडिटोरियम में बुलाया जाता है क्योंकि नई वार्डन आई है जो उनके लिए स्पीच देती है और कहती है कि यहाँ पर सभी को मिलजुल कर रहना होगा और अपने किए का पश्चाताप करना होगा। वो वार्डन काफी धार्मिक है, पर अभी भी यून सुख जेल की सबसे पावरफुल कैदियों में से एक है और नई वार्डन भी उसके सामने सिर झुकाती है, उसकी इज्जत करती है और कहती है कि आप यहाँ की हेड हैं, मेरा ख्याल रखिएगा। एक नई कैदी आई है जो Mask Girl को अपना हीरो मानती है। फिर उस दिन मोमी के लिए एक चिट्ठी आती है जिस पर Mask Girl लव लिखा हुआ था। इतने सालों में पहली बार मोमी के लिए एक लेटर आया है, लेकिन उस लिफाफे के अंदर एक न्यूज आर्टिकल होता है जिसमें उसकी बेटी की खबर छपी हुई थी। लोग सवाल उठाते हैं कि क्या वायलेंट बिहेवियर जेनेटिक होते हैं। उसमें एक मैसेज भी था जिसे पढ़कर उसे समझ आ जाता है कि उसकी बेटी को शायद खतरा है, इसलिए वो अपने साथी से कहती है कि मुझे यहाँ से निकलना होगा। अगले दिन से वो लोग प्लान पर काम करने लगते हैं और जब सारे कैदी सिलाई का काम कर रहे थे तो मोमी अपने कपड़े के अंदर बहुत सारा कपड़ा छुपा लेती है और बाथरूम में जाकर एक रस्सी बनाकर खिड़की से नीचे गिरा देती है। फिर वो कपड़ों को उठाकर वो बाउंड्री के ऊपर उन्हें फंसा देती है तारों पर और चढ़ने की कोशिश करती है ताकि वो बाउंड्री पार करके निकल जाए, लेकिन कपड़ा फट जाता है और वो नीचे गिर जाती है और मोमी पकड़ी जाती है। इस पर वार्डन बहुत ज्यादा गुस्सा होती है और सजा देने के लिए मोमी को काल कोठरी में बंद कर दिया जाता है। वार्डन मोमी के लिए एक बाइबल भिजवाती है क्योंकि वार्डन को लगता है कि मोमी के मन में शैतान बस चुके हैं। मोमी के काल कोठरी में बंद हुए एक महीने हो गए हैं और जब वार्डन उसे देखने के लिए जाती है तो वो देखती है कि मोमी प्रार्थना कर रही है, वो भी कई घंटों से। वार्डन जो कि खुद बहुत धार्मिक औरत है, ये देखकर वो मोमी को बाहर निकाल देती है।
फिर वो अपने सेल में आती है और उसकी साथी काफ़ी गुस्से में है, क्योंकि किसी भी कैदी को काल कोठरी में एक महीने के लिए बंद करके रखना इलीगल है, जिस पर मोमी कहती है कि तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे कोई परेशानी नहीं हुई, मैं तो ईश्वर के शरण में थी और एक दिन खुद ईश्वर मुझसे मिलने के लिए आए थे, उन्होंने मुझसे बात की और वो मुझे बचाएँगे। इसके बाद वो ऑडिटोरियम में सारे कैदियों को ईश्वर के बारे में ज्ञान देने लगती है और वो सभी से कहती है कि मेरे जैसे एक खूनी से भी भगवान मिलने आए, इसीलिए मैं खुद के अंदर बदलाव देखने लगी और बाकी कैदियों को लगता है कि शायद मोमी नाटक कर रही है, ये दिखाने के लिए कि वो भगवान को मानती है, शायद उसका कुछ और ही प्लान है। यूनसुक रो रही थी क्योंकि उसकी बेटी का किडनी ट्रांसफ़र होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन वो खुद का किडनी अपनी बेटी को नहीं दे सकती, इसलिए वो रो रही थी। मोमी उसके पास जाती है और यूनसुक जो मोमी को अपना कट्टर दुश्मन मानती है, वो उसे कहती है कि तुम यहाँ से चली जाओ वरना मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी। लेकिन मोमी जिसके अंदर अब गुस्सा जैसा कुछ है ही नहीं, वो यूनसुक से कहती है कि आपकी बेटी का ब्लड ग्रुप क्या है, अगर मैच होता है तो मैं अपना किडनी आपकी बेटी को देना चाहूंगी। ये सुनकर यूनसुक चौंक जाती है और कहती है कि मेरी बेटी का ब्लड ग्रुप ए बी है। मोमी कहती है मेरा भी ए बी है। कुछ दिनों के बाद टेस्ट का रिजल्ट आ जाता है और यूनसुक का खुशी का ठिकाना नहीं रहता, क्योंकि रिपोर्ट में ये लिखा हुआ था कि मोमी उसकी बेटी को किडनी दे सकती है और वो कहती है कि मैं तुम्हारा एहसान कभी नहीं चुका पाऊंगी। एक दिन जेल में बहुत सारे लोग आते हैं कैदियों से बात करने के लिए और उन्हें बाइबल पढ़ के सुनाते हैं और मोमी उनमें से एक से बात करती है और उसके सामने कबूल करती है कि मैंने बहुत सारे पाप किए हैं, एक दिन के लिए भी मैं कभी खुश नहीं रहती थी, लेकिन जब से मुझे ईश्वर मिले हैं मुझे सुकून सा मिल गया है। और उन्हीं लोगों में से एक होती है मिस्टर ओह की माँ किम, जिसे देखकर मोमी घबरा जाती है और किम कहती है कि तुम्हें मेरा खत नहीं मिला, लगता है तुमने भी शायद यही सोचा होगा कि मैं तो मर गई थी। फिर हम फ्लैशबैक में देखते हैं कि जब मोमी कार को डंप कर दी थी किम के साथ, तो किम जिंदा थी और वो किसी तरह गाड़ी से बच के बाहर आ जाती है और उसकी जान बच जाती है और पुलिस को वो कार और कार के डिक्की में बंद ब्यू योंग की डेड बॉडी मिल जाती है, जिसके बाद किम भी प्लास्टिक सर्जरी करवाती है और वो फिर जाकर उसी आदमी से इलीगली एक बंदूक खरीदती है और वो एक पुराने घर में रहने लगती है शहर से दूर और वो मोमी की तलाश में इधर उधर भटकते रहती है। तभी उसे 2011 में पता चलता है कि मोमी को जेल हो गई है और किम सोचने लगती है क्या भगवान यही चाहते हैं कि मैं अपने बेटे के बदले को भूल जाऊं। फिर एक दिन मोमी के घर के बाहर उसे मीमो देखने को मिलती है, जिसके चेहरे में उसे वही चुड़ैल का चेहरा नजर आ रहा था जिसे उसके बेटे ने मारा था। और देखते हैं कि मीमो के स्कूल के बाहर जो बूढ़ी औरत का फास्ट फूड का दुकान था, वो बूढ़ी औरत कोई और नहीं बल्कि किम थी और वो छोटी बच्ची का दिल जीतने की कोशिश करती है उसे फ्री में खाना खिलाकर। और फिर एक दिन चर्च के बाहर वो छोटी बच्ची अपनी नानी से उसी बूढ़ी औरत यानी कि किम को मिलाती है और प्लास्टिक सर्जरी कराने के वजह से वो उस बूढ़ी औरत को पहचान नहीं पाती। और जिसने भी उस स्कूल में ये अफवाह फैलाया कि मीमो mask girl की बेटी है, वो कोई और नहीं बल्कि यही बूढ़ी औरत किम थी।
ये देखकर मीमो रोते हुए उस बूढ़ी औरत के पास आती है और कहती है कि मेरे दोस्त मेरा मजाक उड़ाते हैं। ये सुनकर किम उसे कहती है कि जो भी तुम्हारा मजाक उड़ाते हैं तुम्हें उसे सजा देनी चाहिए। इसलिए मीमो अपने क्लासमेट को बहुत मारती है। इस वजह से उसे स्कूल से निकाल दिया जाता है। जाते वक्त मीमो उस बूढ़ी औरत से मिलती है और कहती है कि मैं दूसरे जगह शिफ्ट हो रही हूँ। किम कहती है कि मुझे तुम अपना एड्रेस दे देना, मैं तुमसे मिलने ज़रूर आऊँगी। फिर हम उस दिन को देखते हैं जब मीमो और उसकी बेस्ट फ्रेंड ये चुन के बीच लड़ाई हो गई थी। हमने उस जगह एक बूढ़ी औरत को देखा था, वो कोई और नहीं बल्कि किम थी। और उसके बाद से मीमो किम के साथ रहने लगी और प्रेजेंट में किम मोमी से कहती है कि अब मैं तुम्हें वही दर्द दूंगी जो तुमने मुझे दिया था, मेरे बेटे को मुझसे छीन कर। फिर किम गिरने का नाटक करती है, जिस वजह से पुलिस मोमी को पकड़ लेती है। एपिसोड सेवन में किम अपने घर वापस आती है और देखते हैं कि मीमो उसका इंतज़ार कर रही थी। तो वहीं जेल में फिर से मोमी को काल कोठरी में बंद करके रखा जाता है। मोमी पुलिस से कहती है कि वो जो औरत आई थी वो किसी का मर्डर करने वाली है, मुझे उसे रोकना होगा, लेकिन पुलिस उसकी बात नहीं सुनते। मोमी इस बारे में अपनी नई दोस्त यून सुख से बात करती है और वो उसे भरोसा दिलाती है कि तुम चिंता मत करो, मैं अपने लोगों को उस औरत के पीछे लगवाती हूँ। किम मीमो से कहती है कि तुम्हें अपनी नानी को बता देना चाहिए कि तुम मेरे साथ रह रही हो, उन्हें भी पता होना चाहिए कि तुम ठीक हो। वहाँ पर मीमो ओ नाम की तस्वीर को देखती है और किम बताती है कि वो मेरा बेटा था और वो अब इस दुनिया में नहीं है। मोमी की माँ एक मिसिंग पर्सन रिपोर्ट फाइल करती है क्योंकि मीमो मिसिंग है। इस पर पुलिस उसे पूछते हैं क्या सही में आपकी नाती गायब हो गई है, हो सकता है कि वो फिर से वापस आ जाए। जैसे वो पुलिस स्टेशन से निकलती है, मीमो अपनी नानी को कॉल करती है और उन्हें बता देती है कि मैं ठीक हूँ, आप मुझे ढूंढने की कोशिश मत करिएगा, वैसे भी आप मुझे पसंद तो करती हैं नहीं। ये कहकर वो फ़ोन ऑफ कर देती है। मोमी अपनी माँ को कॉल करती है और उसे पूछती है क्या मीमो के आसपास कोई बूढ़ी औरत घूमती है, लेकिन मोमी की माँ अपनी बेटी से बात नहीं करती और कहती है कि तुम्हें इतने साल बाद मेरी याद आ रही है, अगर मेरी और तुम्हारी बेटी की तुम्हें परवाह है तो आज के बाद कभी कॉल मत करना। योन सुख मोमी को बताती है कि उस औरत को ढूंढने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि उसने अपना नाम बदल लिया है, लेकिन वो दिखाती है कि मीमो कौन से स्कूल में पढ़ती है और वो वहाँ का नंबर उसे देती है। स्कूल में मोमी कॉल करती है और अपनी बेटी मीमो के बारे में उसे पूछती है, लेकिन जैसे ही एक लड़की फोन पर आती है मोमी का वक्त खत्म हो जाता है और उसे बाहर आना पड़ता है। फिर वो यूनसुक से एक और मदद मांगती है और कहती है कि अगर मेरी बेटी का स्कूल जाते हुए एक फोटो मिल जाता तो अच्छा होता। यूनसुक अपने लोगों से बात करते हुए कहती है कि किसी भी एक सेवेंथ क्लास में पढ़ने वाली लड़की का स्कूल जाते हुए फोटो खींचकर जल्दी से भेज दो। मोमी तो जानती है नहीं कि उसकी बेटी कैसी दिखती है, वो मान लेगी। फोटो देखकर मोमी को शांति मिलती है। मीमो अपनी नई दादी यानी कि किम से बहुत ज्यादा प्यार करने लगी है और वो उनके लिए बर्थडे केक बनाती है और कहती है कि अब तो मैं आपको अपनी दादी मानती हूँ और मैं आपके साथ ही रहना चाहती हूँ, आप भी मेरे साथ ही रहिएगा। लेकिन किम का तो कुछ और ही प्लान है। तो वहीं जेल में जो फोटो यूनसुक ने मोमी को दिया था वो फोटो मोमी फाड़ देती है। शायद उसको पता चल गया है कि यूनसुक उसे हेल्प करने का नाटक कर रही है और उसे झूठे इन्फॉर्मेशन दे रही है। उस रात किम अपने बेसमेंट में जाकर कुछ तैयारियां करने लगती है। अगले दिन मोमी को जेल से बाहर लाया जाता है क्योंकि यूनसुक की बेटी को अपना किडनी देने के लिए मोमी मान गई है और उसे ऑपरेशन के लिए हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है। सुबह में किम और मीमो ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं और तभी मीमो बात करती है कि वो एक जॉब करना चाहती है ताकि वो अपनी दादी यानी कि किम को बाहर घूमने के लिए भेज सके और उनके लिए वो नए कपड़े खरीद सके। ये सुनकर किम काफ़ी कंफ्यूज हो जाती है कि वो जो लड़की के साथ करना चाहती है, क्या वो सही है। मोमी की माँ किम का नंबर पता करवाती है तो वहीं हॉस्पिटल में सर्जरी स्टार्ट होने को है और मोमी कहती है कि ऑपरेशन के दौरान वो अपना बाइबल अपने पास रखना चाहती है, जिसके लिए वो दोनों ऑफिसर मान जाते हैं और एक ऑफिसर चली जाती है बाइबल लाने के लिए। फिर मोमी दूसरे ऑफिसर से कहती है कि मुझे बाथरूम यूज़ करना है, लेकिन उसे बाथरूम में भी हैंडकफ कर दिया जाता है, जिस पर मोमी कहने लगती है कि मैं किडनी डोनेट करने वाली हूँ और यहाँ मैं अपने वजह से नहीं आई हूँ और अगर एक डोनर के साथ इस तरीके से बर्ताव किया जाएगा तो फिर मैं किडनी डोनेट नहीं करूंगी। इसीलिए जब पुलिस उसका हाथ खोलती है तो मौका पाते ही मोमी उस पर हमला करती है। मोमी की माँ किम को कॉल करती है लेकिन कोई फोन नहीं उठा रहा था। तभी उसके घर पर ये चून पहुंच जाती है और दोनों मिलकर उस बूढ़ी औरत किम के घर के लिए निकलते हैं। ये चून गाड़ी में बता रही होती है अपने इन्वेस्टिगेशन के बारे में और उसे mask Girl के बारे में पता है और उसे ये भी पता चला कि स्कूल में जो अफवाह फैली है कि मीमो Mask Girl की बेटी है वो उसी बूढ़ी औरत ने फैलाई है, लेकिन मीमो तो उसे बहुत प्यार करती थी तो फिर आखिर वो ऐसा करेगी क्यों। हॉस्पिटल में मोमी पुलिस ऑफिसर के चंगुल से भाग निकलती है, यानी कि वो ऊपर की खिड़की से कूद कर सीधा नीचे गिरती है और एक औरत के गाड़ी में बैठकर वहां से भाग निकलती है और खबर जेल में वार्डन और यूनसुक को पता चल जाता है और दोनों बहुत चिल्लाने लगते हैं। मोमी अपनी माँ को कॉल करती है और उसे बताती है कि मीमो की जान खतरे में है और तब जाकर मोमी की माँ को समझ आ जाता है कि वो बूढ़ी औरत मिस्टर ओ की माँ है और वो अपनी बेटी को उस बूढ़ी औरत का एड्रेस दे देती है और वो येचुन से कहती है कि तुम यहीं उतर जाओ, वहां जाना खतरनाक होगा। और वो तुरंत पुलिस ऑफिसर को कॉल करके एक रिपोर्ट फाइल करती है। येचुन भी कहाँ रुकने वाली थी, उसके पास पैसे हैं और वो टैक्सी लेकर बूढ़ी औरत के घर निकल जाती है। तो वहीं घर पे किम मीमो को चेयर से बांध देती है और एक कैमरा ऑन करती है और उसे बताती है कि जो कुछ भी हो रहा है इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, तुम्हारी माँ की गलती है। तुम्हारी माँ ने ही मेरे बेटे को मारा और अब वो मीमो को मारकर उसका वीडियो बनाकर मोमी को भेजेगी और अपना बदला पूरा करेगी। मोमी की गाड़ी खराब हो जाती है, इसीलिए वो एक औरत से लिफ्ट लेती है और बहाना मारती है कि मेरे पति से मेरा झगड़ा हो गया और उसने मुझे बहुत मारा। ये सुनकर वो औरत उसे लिफ्ट दे देती है क्योंकि उसका पति भी उसे बहुत टॉर्चर करता है। किम मीमो का मुंह खोलती है और वो कहने लगती है कि दादी माँ मुझे ठंड लग रही है। किम अपना जैकेट उसे दे देती है। फिर मीमो कहने लगती है कि दादी माँ मुझे माफ़ कर दो, जिस पर वो खुद को कंट्रोल करने लगती है और सोचती है कि उसका बदला लेना ज़रूरी है, इसलिए वो उस लड़की का मुंह बंद कर देती है। मोमी जिस गाड़ी में थी वहाँ रेडियो पर एक न्यूज़ आ रहा था कि हॉस्पिटल से एक पेशेंट भाग गई है और उसका पूरा डिस्क्रिप्शन मोमी से मिलता है और वो औरत ये सुनकर घबराने लगती है। मोमी वहीं पर उतर जाती है और वो औरत पुलिस को कॉल करके खबर कर देती है।
मोमी की माँ ने उस बूढ़ी औरत के घर पर पुलिस ऑफिसर भिजवाया था, इसीलिए पुलिस वहाँ पहुंचकर पूछते हैं कि आपने किसी लड़की को अगवा कर लिया है क्या? इस पर किम कहती है कि यहाँ तो मैं अकेले रहती हूँ, पर कंप्लेंट मिली है तो पुलिस को चेकिंग करना तो होगा ही, इसीलिए वो अंदर जाकर चेक करने लगते हैं और कुछ न मिलने पर वो बाहर आ जाते हैं। लेकिन तभी मीमो गिर कर अपना मुँह खोल लेती है और ज़ोर से चिल्लाती है, जिस पर इंस्पेक्टर दोबारा चेक करने ही वाला था कि उसे इमरजेंसी के लिए दूसरे जगह भेज दिया जाता है, क्योंकि वो फरार कैदी उन्हें मिल गई है। फिर आखिर में मीमो की माँ उस बूढ़ी औरत यानी कि किम के घर पहुँच जाती है और दोनों में लड़ाई होने लगती है। पर ये चुन भी वहाँ पहुँच जाती है और दोनों औरतों को लड़ता देखकर वो बेसमेंट में जाकर अपनी दोस्त से मिलती है और उसे सब कुछ बता देती है कि मैंने वो अफवाह नहीं फैलाया। तो वहीं दोनों बूढ़ी औरत की लड़ाई में जैसे ही किम मोमी की माँ को मारने ही वाली थी, वहाँ पर मोमी पहुँच जाती है और किम को मारकर बेहोश कर देती है। फिर वो बेसमेंट में जाकर अपनी बेटी को फ्री करती है, तभी वहाँ पर किम पहुँच जाती है और अपना राइफल निकाल लेती है और मोमी उसे लड़ने लगती है और दोनों लड़कियाँ वहाँ से भाग निकलती हैं। ऊपर आकर मीमो अपनी नानी को मरता हुआ देखती है और दोनों एक दूसरे से माफ़ी मांगते हैं। फिर आखिर में मोमी की माँ मर जाती है। किम और मोमी एक दूसरे से लड़ रहे होते हैं, दोनों गिरते हैं, खड़े होते हैं। फिर आखिर में मोमी किम पर हमला करती है और वो बेसमेंट से निकलने में कामयाब होती है। लेकिन जैसे ही वो घर से बाहर निकलती है, पुलिस उसे पकड़ने के लिए पहुँच जाती है और पुलिस मोमी को हाथ ऊपर करने के लिए कहती है। लेकिन तभी वहाँ पर घायल किम भी पहुँच जाती है अपना गन लेकर और वो मोमी से कहती है कि तुझे भी मेरा दर्द महसूस करना होगा अपने बच्चे को खोकर। फिर जैसी वो मीमो पर गोली चलाती है, मोमी अपनी बेटी को बचा लेती है और पुलिस किम के सिर के बीचों बीच गोली मारकर उसे खत्म कर देती है और अपनी ही बेटी के सामने मोमी दुनिया को छोड़कर चली जाती है। अब कहानी जाती है कुछ दिन के बाद और हम दोनों बेस्ट फ्रेंड मीमो और ये चुन को देखते हैं, दोनों एक साथ ही रहते हैं क्योंकि ये चुन के पेरेंट्स ने कुछ समय के लिए मीमो को अडॉप्ट कर लिया है और वो फिर से स्कूल जाने लगती है और मीमो के अंदर अब नफरत नहीं है, वो अब रात में सुकून से सो पाती है। अपने नानी के घर में जब वो अपना सामान पैक कर रही थी तो उसे एक पुराना कैमरा मिलता है जिसमें से उसे अपनी माँ का बहुत पुराना वीडियो मिलता है, जिसमें वो स्कूल फ़ंक्शन में डांस कर रही थी और अपनी माँ का वीडियो देखकर मीमो रोने लगती है। और इसी के साथ 2023 में रिलीज़ हुई mask girl season वन यहीं एंड होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.